अलो गाइस वेलकम बेक टो आर चनल नीट संजीवनी इस रिटिक शापड़ा है अगें विद यू तो आप जानते ही हैं कि बायो मॉलिक्यूल्स मिन्डरल नूट्रिशन यह कुछ ऐसे शप्टर्स हैं जिन में कि स्टुडेट को काफी प्रॉब्लम रहती हैं तो आज हम करते हैं वीडियो और अगर आपने मिन्डरल नूट्रिशन वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप जाकर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक बिल जाएगा आपको वहाँ पर देख सकते हैं काफी सिंपल शप्दों में पूरा मिन्डरल नूट्रिशन विद ट्रिक्स समझ तो इस चप्टर में हमें बेसिकली पढ़ना क्या है बाइयो मॉलिक्यूल्स में हमें पढ़ना है कि लिविंग और गयानिजम किन कैमिकल से बने हैं वो कैमिकल क्या हैं उनकी प्रॉपर्टीज और उनके बारे में हम थोड़ी बहुत नॉलेज लेंगे और कुछ नहीं पढ अच्छा है उसमें plant tissues हो, animal tissues हो या फिर कोई microbial paste हो तो हमें बताया गया है इस chapter में कि वो सब same materials से ही बने हैं, same chemicals और same elements and compounds से ही बने हुए हैं और साथ ही अगर हम बात करें non-living matter जैसे कि earth crust की तो उसमें भी जब यह experiment और analysis पर फॉर्म किया गया तो उसमें भी हमें यहीं दिखा कि वो भी इन ही elements से बनी है जो की main basic elements है carbon, hydrogen, oxygen, etc. तो हमें यह बताया गया है कि living or non-living में same elements की composition ही present है बस relative abundance थोड़ी सी अलग-अलग है जैसे कि carbon और hydrogen की बात करें तो जो human beings यानि living organisms है human beings कहाना सही नहीं होगा living organism जो है उनमें जो carbon और hydrogen का relative abundance है earth crust के comparison में वो जादा होता है जैसे कि आप देखिए table में यहाँ पर table में आप दे 0.03 यानि कि per 100 gram में 0.03 gram और human body में 18.5 gram तो अगर हम बात करें human body की भी तो इन में भी earth crust से ज़्यादा elements की abundance है तो यह बात आपको ज्यान रखनी है कि relative abundance जो है वो living organism में earth crust से ज़्यादा मिलती है आप सारे elements की देख सकते हैं यहाँ पर अब हम analyze करें कैसे इस chemical composition को तो उसके लिए हम क्या करेंगे कोई भी living tissue लेंगे जैसे की vegetable हो गई या कोई liver का piece हो गया उसको हम trichloroacetic acid में grind करेंगे आपको बस trichloroacetic acid याद रखना है बाकी इसमें सी कोई बात आपको ध्यान रखने वाले नहीं है बाकी फिर उसकी हम slurry बन concentrate जा फिर जिसको हम technically बोल सकते है acid soluble pool और दूसरा जो रहा जाएगा यानि कि retentate उसको हम बोलेंगे acid insoluble fraction क्योंकि जो acid में soluble होगा वो acid के साथ ही बाहर आ जाएगा जब हम cheese close से squeeze करेंगे उसे strain करेंगे तो जब acid बाहर आएगा तो जो acid में soluble होगा वो भी बाहर आ और जो acid में soluble नहीं था insoluble था वो पीछे ही रह जाएगा अब ये तो हुई मोटी मोटी बात अब हमें क्या करना है हमें inorganic compounds और elements के बारे में जब जानना होगर तो उसके लिए एक और experiment हम कर सकते हैं जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं हम tissue को पूरी तरह से burn कर देंगे य उसका dry weight हम calculate कर देंगे उसके बाद उसे fully burn जब हम कर देंगे तो carbon compound सारे oxidize होकर gases form में बाहर निकल गए जो उसके बाद बचा remaining that is called ash तो जो ash है वो उसमें सब inorganic elements मिलेंगे calcium magnesium etc और ये सब हमें acid soluble fraction में भी देखने को मिलते हैं mainly जो हमें इस chapter में पढ़नी है वो चार चीज़े है protein है carbohydrate है और अपना nucleic acid है और lipid है तो इन चारों के बारे में basically बात की जाएगी पूरे chapter में फिर चाह एंजाइम हो भी protein का part है और उसके बारे में इस पूरा chapter गुमेगा सिर्फ चार basic चीज़ें आप ध्यान रखें सबसे protein जो होते हैं वो hetero polymer होते है amino acids तो सबसे पहले जानते हैं यह amino acids चीज़ क्या है amino acids होते है organic compounds जिसमें कि एक amino group होता है एक acidic group होता है on the same carbon यह दोनों same carbon पर attach होंगे इसलिए इने alpha carbon या alpha amino acids भी बोलते हैं क्योंकि alpha carbon पर attach है और हम इने substituted methane भी बोलते हैं कि आप जानते हैं methane CH4 होता है तो उसमें H की जगा यह COOH और NH2 group add हो जाते हैं तो इसलिए इनको substituted methane भी बोला गया है चार substitute groups लगते हैं amino acids में जो की carbon की चार valency पर लगते हैं सबसे पहला लगेगा carboxyl group तूसरा amino group एक hydrogen और एक variable group होगा जो की R group जिसके basis पर हम define करते हैं amino acid को की वह amino acid कौन सा है अब जैसे कि हम यहाँ बात करें यहाँ पर R group आपको बताया गया है तो इसको हमने नाम दिया सिराइन अब जो number of amino या carboxyl group है उसके बेस पर हम amino acids को तीन में डिवाइड करेंगे acidic basic और neutral तो acidic का example आएगा glutamic acid और basic में lysine और neutral में valine तो acidic amino acid में क्या होता है carboxylic group जो हैं वो ज़्यादा attach होते हैं तो इसलिए उसका nature acidic के तरफ move कर जाता है इसको आप example में glutamic acid नाम से ही पर चल रहा है acidic है और basic में lysine और basic जोगा इसमें amino group ज़्यादा होंगे और neutral में दोनों बराबर होंगे जैसे कि आपको इन examples में भी show भी करा था दोनों में एक एक था तो ये neutral है तो उसको example हो गया वलाइन तो ये होगा इनके examples उसके बाद हम बात करें ये तीन example दी है तो structure जो होता है amino acid का वो भी change कर जाता है ये देखिया जब हम इनको acidic medium में डालते हैं तो आप A वाला structure जो देख रहे हैं वो बनता है यानि कि water में जब हम इसे डालेंगे तो zwitterion form होते हैं बीज called zwitterionic form अब बात करें lipids की तो they are generally water insoluble ये water में soluble नहीं होते हैं lipids और fatty acid के हम बात करें तो fatty acid में carboxyl group होता है क्योंकि ये simply fatty acids ही होती है lipids होते है fatty acid में क्या होता है एक carboxyl group होता है जो की R group से attach होता है अब जो R group हो सकता है वो कुछ भी हो सकता है methyl, ethyl, कोई भी higher number का carbon 1 carbon to 19 carbon तक ही हो सकता है और अगर हम carboxyl group का carbon में मिला दे तो 20 carbon तक बस fatty acid जैसे कि palmitic acid है इसमें 16 carbon होते हैं including carboxyl carbon यानि 15 R group में हो गए और एक हो गया COH group का arachidonic acid की बात करें तो इसमें 20 carbon होते हैं इसमें भी including the carboxyl carbon अब lipids, they have bought glycerol and fatty acids तो जो fatty acids होते हैं they are found esterified with glycerol उसमें ester bond बनते हैं with glycerol fatty acids के और यह monoglyceride, diglyceride, triglyceride कुछ भी हो सकते हैं these are also called fats and oils based on their melting points के base पर इनको हम fat और oil में भी divide करते हैं जो oils होते हैं they have lower melting point जैसे की jingli oil आप यहां देख सकते हैं and hence remain as oil in winters fats की हम बात करें तो आप जो घर में घी, butter यह सब use करते हैं these are all fats जो की solid ही रहते हैं room temperature पर भी कुछ lipids जैसे की they have phosphorus and phosphorylated organic compound in them इनको हम बोलते हैं phospholipids यह हमें मिलते हैं कहां पर cell membrane में जैसे की lecithin इसका एक example है और कुछ tissues especially neural tissues हैं they have lipids with more complex structures जैसे की cholesterol जो की काफी complex lipid है यह हमें neural tissues में देखने को मिलता है आप diagram में देख सकते हैं यह आप देख सकते हैं डाइग्राम में cholesterol का diagram आपको direct exam में question इस पर पूछा जा सकता है बताइए यह किसका diagram है इस compound का नाम बताइए कौन सा compound है बाकि fatty acid आप यहाँ पर palmictic acid देख सकते हैं 16 carbon है इसमें और यह glycerol यह ट्राइग इस रॉल में esterified कर दिया fatty acids को RCOH बस और कुछ भी नहीं किया हुआ इसमें वाकि phospholipid की structure थोड़ा सा complicated है उससे और तीसरे हैं हमारे nucleic acid जिसमें की heterocyclic rings found होती हैं तो इनमें कुछ nitrogen bases होती है adenine, guanine, cytosine, uracil and thymine जब these are found attached to sugar they are called nucleosides and when phosphate group is also found esterified to the sugar they are called nucleotides अगर nitrogen base or sugar होंगे खाली then they are nucleoside and if they are combined also with phosphate group then it is called nucleotide यानि कि nucleoside plus phosphate group is nucleotide तो adenosine, guanosine, thymidine, uridine, cytidine these are all nucleosides जो की sugar के साथ attach होकर बने हैं और adenilic acid, thymidilic acid, guanilic acid, uridilic acid and cytidilic acid are all nucleotides यह आपसे पूछा जा सकता है, वहाँ पर हो सकता है आपको adenilic acid पूछ लें, बता हो यह nucleotide है यह nucleoside है तो अगर आपने इसे पढ़ावाओगा आप simply देख सकते हैं क्योंकि phosphate group यानि कि आप phosphoric acid ऐसे देखिए, phosphoric acid है तो acid जब उसमें add कर दिया तो वह अपने आपी acid बन गया, तो यानि यह nucleotide और बाकि जब sugar add करेंगे तो adenine से adenosine, guanine से guanosine, और thymine से thymidine, uracil से uridine, cytosine से cytidine तो जनरली यह है और nucleic acid जो होते हैं like DNA and RNA, they consist of nucleotides जैसा कि मैंने आपको बताया and DNA and RNA function as genetic material, you all know very well structure होते हैं, और जो uracil और अपना cytosine है, यह single ring structure होते हैं, आप यह बात ध्यान रखिए यानि कि purines जो होते है, adenine और guanine आप चानते होंगे, double ring structure and pyrimidine single ring आपको most probably NCRT से ही question आएगा अगर इनके basis पर, इनके diagram के basis पर आया तो बाकि फिर भी आप ध्यान रखिए कि guanine में भी double ring ही होती है, बाकि देखिए इसमें sugar add कर दिया हमने यह ribose sugar add करी है हमने, तो यह क्या बन गया? और यूरेसिल क्या बन गया? यूरेडीन, उसके बाद adenilic acid बन गया, phosphate group जब हमने attach कर आडेनो साइन में, तो nitrogen base यह आप देख सकते हैं, यह nucleoside है, और यह third number पर nucleotide है बाकि sugars की बात करें हम, तो sugars में आप यह structure देख सकते हैं, glucose का आप सब काफी अच्छे से well known होंगे structure से, और यह ribose sugar का structure है, जो कि आपने अभी nucleic acid में भी पढ़ी नीचे, कि कैसे ribose sugar nitrogen base से attach होती है most probably, आपको एक question इस topic में सही मिलेगा, जो आपने भी करा है पीछे, इसके examples में से आप से पूछा जा सकता है या कुछ भी इन से related चीज़ें पूछी जा सकते हैं, जो आपने भी एक दो page पीछे पढ़े हैं, most probably इन से question आ सकता है उसके बाद हम बात करते है, primary and secondary metabolites, यह क्या चीज़ है बला primary metabolites तो यही सब चीज़े हैं, जो हमारे biomolecules हैं, जो भी हमने पढ़े हैं यह proteins, nucleic acid, यह सब primary metabolites हैं, जिनके functions हमें known हैं हाला कि जब हम analyze करते हैं कुछ plant, fungal, microbial cells को, तो हमें thousands of compounds मिलते हैं देखने को other than these primary metabolites, जैसे कि alkaloids, flavonoids, rubber, essential oils, antibiotics, colored pigments, gum, spices, यह सब क्या हैं यह सब secondary metabolites हैं, इनके functions हमें अच्छे से नहीं पता, we do not understand the role of functions of all the secondary metabolites but many of them are useful to humans, आप यहां पर देख सकते हैं, pigments, carotenoids and anthocyanin, carotenoids आप जानते हैं yellow, orange color के होते हैं, और anthocyanin, blue color, pigment, alkaloids, morphine, kodine, terpenoids, monoterpen, dieterpen, essential oil है lemon, grass oil, सब नाम से ही देखिए, terpenoids, monoterpen, dieterpen, nाम से ही याद हो रहे हैं सब बाकि यह toxin, alkaloid और drugs, इन तीनों में अंतरा आप ध्यान लखे के बच्छे बूल जाते हैं alkaloids में आएंगे morphine और kodine, toxin होंगे abarin, rishin और drugs हैं winblastin, curcumin बाकि lactins, concavenivalin A, polymeric substances हैं अपर rubber, gum and cellulose finally अब हम आते हैं biomacromolecules में, biomacromolecules वो जो हमें acid insoluble fraction में मिले थे यही सब nucleic acid, protein, carbohydrates and lipids यह सब तो अब हम बात करते हैं पहले इनकी definition की यह होते क्या चीज़ हैं बला the compounds found in acid soluble pool जिनका की molecular weight होगा 18 to 800 daltons approximately उनको हम बोलेंगे biomolecules या biomicromolecules जो acid insoluble fraction में होते हैं proteins, nucleic acid, polysaccharide, lipids यह हैं with the exception of lipids they have molecular weight in the range of 10,000 daltons अभी exception of lipids क्यों अभी इसकी बात भी करते हैं हम आगे बाकि यह जो molecular weight less than 1,000 daltons होगे they are usually biomicromolecules और biomolecules और जिनका ज़्यादा होगा जो acid insoluble fraction में में भी लेंगे वो biomacromolecules तो अब बात करते हैं lipids को उने exception क्यों डाला कि उन तीनों का weight चलो 10,000 daltons या उससे ज़्यादा है इसलिए उने biomacromolecules में डाला लेकिन lipids का जब weight इतना नहीं है with the exception of lipids बोला है में तो फिर इसे biomacromolecules में क्यों डाला गया तो lipids का जो molecular weight होता है वो तो कम होता है but they are found in structures like cell membrane and other membranes तो जब हम किसी tissue को grind करते हैं तो हम cell के structure को disrupt कर देते हैं तो जो cell membrane और other membranes होते हैं they are broken into pieces and form vesicles which are not water soluble अभी हमने पढ़ा था lipids are not water soluble, they are water insoluble तो जो membranes होते हैं ये membrane fragments होते हैं in the form of vesicles, they get separated along with the acid insoluble pool क्योंकि ये water में तो soluble है नहीं, तो ये separate हो जाता है acid insoluble pool में, and hence in the macromolecular fraction but lipids are not strictly macromolecules, ये बात आप ध्यान लखिएगा आप से true false में पूछ सकते हैं question, इस table से भी बन जखता है कि water कितना percent present होता है, protein, carbohydrate, lipid, nucleic acid और ions ये आप ध्यान की water आप सब जानते हैं, बच्पन से पढ़ते हैं कि 70% of our body is water, तो 70 to 90% तो water हुआ फिर उससे कम proteins, क्योंकि आप proteins ही लेते हैं supplement जो भी आप कहते हैं, हमें protein चाहिए भाई तो यहीं protein जादा ही होगा तो 10 to 15% protein, water के बाद protein, then carbohydrates, then lipid, and then nucleic acid तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए, nucleic acid 5 to 7% है, lipids 2%, carbohydrate 3% और ions सिर्फ 1% present होता है, average composition of cell में अब पढ़ते हैं, अपने bio macromolecules को थोड़ा सा detail में चाहिए, ज़्यादा detail में नहीं जाएंगे proteins क्या है, polypeptides है, linear chains of amino acids linked by peptide bonds आप सब जानते हैं, amino acid peptide bonds से link होते हैं, और फिर ये polypeptide क्या कहलाता है protein, 20 types के amino acids found होते हैं, अब तक जो found हो है, 20 types के amino acids है इसमें example कुछ दिये गए है, alanine, systeine, proline, tryptophan, lysine, etc and a protein is a heteropolymer, nota homopolymer, यह बाद आप ध्यान रखेगा अलग-अलग amino acids जुड़ते हैं, chain में, by peptide bonds एक ही amino acid का protein नहीं होता, अलग-अलग amino acids जुड़ते हैं और वो मिलकर एक protein बनाते हैं, amino acids can be essential as well as non-essential आपको भी मैं list देता हूं इनकी भी, बाकी आप एक बार इनके देख लिएजे, कुछ proteins के function दियेगे, जिसकी collagen protein आप जानते हैं intercellular ground substance होता है, trypsin enzyme, आप डिजेशन chapter में पढ़ चुके होंगे insulin hormone होता है, very easy आप सब जानते होंगे antibody, fights infectious agents, receptor, sensory reception, smell taste hormone, etc and glut force पर question आचुका है काफी बार, glut force होता है, it enables glucose transport into the cells तो आप ये जो tables and secondary metabolites, proteins के function, abundance of elements in earth crust and human body ये भी जो average composition of cell अभी आपको दिखाया था, तो इन सब tables को एक बार इस chapter के अच्छे से कर सकते हैं अगर आप अपनी performance अच्छी करना चाहते हैं इस chapter में, बाकी basic बाते तो ये जो मैंने highlight करी भी है आप अगर ये ही सब पढ़ लेंगे, तो आपका ये chapter 80% clear हो जाएगा, 82-85% अब बात आए अगर essential और non-essential amino acids की, तो उसमें हम ये आप examples यहाँ पर देख सकते हैं essential और non-essential amino acids के, essential amino acids में आप याद रख सकते हैं, बाकी सारे non-essential ये क्योंकि non-essential आप देख सकते हैं, थोड़े याद करने में टिफिकल पढ़ेंगे essential amino acids वो जो हमें बाहर से चाहिए, food के तरूम जो हम gain करते हैं, non-essential तो हमारी body ही बना लेती है, इसलिए वो हमारी essential नहीं है, बाकी ज़रूरत हम सब की है non-essential इसलिए non-essential बोला गया है, क्योंकि वो हमारी body अपने आप बना रही है, essential हमें बाहर से लेने पड़ते हैं यह देखें, lysine, leucine, isoleucine, यह सब एक जैसे हैं, and phenylalanine, tryptophan अभी आपने यह aromatic में पड़े थे, then 309, methionine, valine, arginine and histidine, these are essential amino acids, बाकी के बचे हुए जो आप इदर देख रहे हैं, these are non-essential amino acids, बाकी जैसे आपको better लगया, आप वैसे देख सकते हैं, no problem, जैसे आपको याद क सकते हैं, कहीं बार इसे question आजकल पूछ लिया जाता है, essential amino acids के उपर, आप से हो सकता है, book से ही पूछे, आपकी NCRT से ही पूछे, बाकी हो सकता है, by chance, अगर बाहर से देना चाहें, वो, एक आदर question डाल देते हैं, वो, तो उसके लिए आप एक बार इसको go through कर लिजेगा, collagen की बात करें, तो collagen most abundant protein है in the animal world, और जो ribulose bisphosphate carboxylase oxygenase, यानि की rubisco है, it is the most abundant protein in the whole of the biosphere, वो सिर्फ animal world में abundant है most, और ये whole biosphere में, अब next आता है अपना polysaccharide, polysaccharide क्या है, long chains of sugars, they are called polysaccharide, saccharide means sugars, and long chains of sugars are called polysaccharide, जब बाड़ी सारी sugars attach होते हैं, बाड़ी सारे ये carbohydrates attach होंगे, इनको हम बोलेंगे polysaccharides, and they are threads, literally a cotton thread, they are literally like a cotton thread, containing different monosaccharides as building blocks, जैसे की cellulose है अपना, cellulose is a polymeric polysaccharide consisting of only one type of monosaccharide, जो कि हम जानते हैं, that is glucose, तो cellulose इस लेकिया हो हो, homopolymer, starch इसी का variant है, but it is present as a storehouse of energy in plant tissue, starch is also a homopolymer, animals have another variant called glycogen, glycogen animals में होता है food storing tissue, food storehouse होता है, energy का sorry, food का नहीं, energy का storehouse, plants में starch है, और animals में glycogen, starch के structure, homopolymer आपको बता देख, glycogen भी homopolymer है, बाकि starch में amylos और amylopactin present होते हैं, तो उनके polymers present होते हैं, उनके homopolymers, उनको मिलाके starch बनता है, तो उसके बाद बात करें कि हम inulin की inulin होता है, polymer of fructose, it is also a homopolymer, अब ये reducing end और non reducing end क्या होते हैं, reducing end वो जो दूसरे को reduce कर सके, यानि कि खुद oxidize हो सके, easily, तो जहां पर aldehyde ketones group present होते हैं, उसको हम बोलते हैं reducing end, क्योंकि वो easily oxidize हो जाता है, तो दूसरे को reduce कर देता है मतलब, और left end जहां पर कि हमें alcoholic groups मिलते हैं, उसको हम बोलते हैं non reducing end, जो कि easily oxidize नहीं होता है, उसके ल secondary structure form करता है, that's why it can hold iodine molecules in the helical portion, तो starch I2 इसले ही blue color का observe होता है, लेकिन cellulose में ऐसा कुछ नहीं है, वो complex selects नहीं form करता है, hence it can't hold I2, यानि कि iodine, जो plant की cell wall होते हैं, आप सब जानते हैं, cellulose से बनी होती है, paper made from plant, pulp and cotton fiber is cellulosic, जो more complex polysaccharides होते हैं, they are also present in nature, they have as building blocks, amino sugars and chemically modified sugars, जैसे कि glucosamine, anacetyl galactosamine, etc, जैसे कि exoskeleton होते हैं, arthropods का, for example है वा complex polysaccharides, chitin, chitin के बारे में आपको बड़ी confusions रहती हैं, कि chitin homopolymer है, heteropolymer है, क्योंकि यहाँ पर लिखा गया है, these complex polysaccharides are mostly homopolymers, but chitin is a homopolymer, यहाँ पर आपको मैं image दिखाता हूँ, आप image किये, इसको देखकर भी आपको clear हो जाएगा, कि chitin is a homopolymer, because एक unit repeat हो रही है, तो इसलिए तरसा homopolymer, confusion की ज़रूरत नहीं है, next अपना nucleoside हम पहले ही बड़ी detail में पढ़ चुके हैं, इसके बारे में कुछ ज्यादा detail होती भी नहीं, nucleic acid के बारे में, इसमें hydrocyclic compound होता है, second is a monosaccharide ribose sugar, आपने पढ़ी है, third is a phosphoric acid और phosphate, जो sugar found in polynucleotides is either ribose, जो की RNA में यूज होती है, और two dash deoxy ribose, जो की DNA में यूज होती है, nucleic acid contain deoxy ribose, deoxy ribonucleic acid, while ribose is called RNA में present होगी, उसको बोलेंगे ribose, structure of proteins के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं, चार structure होते हैं, stream में बात करते हैं, NaCl, MgCl2, यह सब molecular formula के base पे होते हैं, structure से होते हैं, उसके बात जब हम benzene, naphthalene वगारा इन सब की बात करते हैं, जो organic chemist होते हैं, वो two dimensional view में देखते हैं molecules को, बाकि फिर जब बात करें, physicist की, they conjure up the three dimensional views, लेकिन जो biologist हैं, they describe protein structure at four levels, primary structure, secondary, tertiary and quaternary, तो जो sequence of amino acids अगर positional information ही बताया हमें, which is the first amino acid, which is second and so on, उसको हम बोलेंगे primary structure, जैसे कि एक line की form में होता है, जिसका की left hand represented by first amino acid and right hand represented by last amino acid, इसलिए हम first hand को क्या बोलते हैं, N-terminal amino acid, क्योंकि left side में NH2 present होता है और right side में CUH present होता है, last amino acid को इसलिए हम बोलते हैं, C-terminal amino acid, उसके बाद हम बात करते हैं, secondary structure की, and when these primary structure protein threads are arranged in the form of a helix, जो कि proteins में only right handed helix होते हैं, आप धयान रखेगा, तो वो structure फोल्ड करके बना लेता है, एक और structure that is called the secondary structure, फिर जब यह long protein chain है, it is also folded upon itself like a hollow woolen bowl, it will give rise to a tertiary structure, आप फिगर में या देख सकते हैं, पहले यह secondary structure बना हुआ हुआ है, the helix की form में turn हो गया, and then it curl upon itself, it is fold upon itself, it is a tertiary structure, the tertiary structure होता है, it is absolutely necessary for the many biological activities of proteins, यह बात आप तयान रखेगा, और जो quaternary structure में क्या होता है, linear string of spheres, spheres arranged one upon each other in the form of a cube or plate etc, it is the architecture of protein called quaternary structure of protein, जो कि हमें देखने को मिलता है कहां पर, human hemoglobin में, it consists of four subunits, two of these are identical to each other, two subunits of alpha and two of beta type, so यह था हमारा hemoglobin के बारे में बताया है हाँ आपर, और nature of bond, peptide bond अभी आपको बताया है कि COH और NH2 ग्रूप के बनता है, proteins इसी से बनते हैं, amino acid, एक amino acid का COH, दूसरे का NH2, आपस में bond बनाएंगे, peptide bond, जिससे की पूरी peptide की change बनती जाएगी, जिसको polypeptide यानि की protein बोलेंगे, और यह bond बनता कैसे है, formed by elimination of water, moiety water निकलेगा, bond बन जाएगा, this process is called dehydration, glycosidic bond के process में भी same यही काम हो रहा है, dehydration ही हो रहा है, दो carbon atoms जो होते हैं, adjacent monosaccharides के, उन में से 1 में से, H1 में से OH निकलेगा, और अपना glycosidic bond बन जाएगा, अब nucleic acid में क्या होता है, यहाँ पर बनते हैं ester bond, एक phosphate जो होता है, वो link करता है, एक 3 dash carbon of sugar of 1 nucleotide, to the 5 dash carbon of the sugar of succeeding nucleotide, जैसा कि आपको मैं diagram में भी दिखाता हूँ, the bond between the phosphate and hydroxyl group of sugar is ester bond, and as there is one such ester bond on either side of phosphate group, it is called phosphodiester bond, यह देखिए, आपको figure में दिखाता हूँ, एक carbon का, यह आप sugar देख रहे हैं, thaymine के साथ लगी होई sugar, इसके साथ जो 5th position पर carbon है, 1, 2, 3, 4, 5, thaymine के साथ लगी होई पर, और जो इसके नीचे, जस नीचे, guanine के साथ जोड़ी हो sugar है, उसका जो 3rd carbon है, यह देखिए, यह उन दोनों को attach कर रहा है न, phosphate group ester bond बना रहा है, जनरली यह भी water remove करकर ही बन रहा है, उसमें से H ले रहा है और इसमें से OH, तो वो remove हुआ bond बन गया, यह भी dehydration से ही बना है bond, तो यह है phosphodiester bond, तो nitrogen basis के बारे में आप जानते होंगे, they project more or less perpendicular to this backbone, and face inside, inside की तरफ face करते हैं वो, A and G, यहनि की adenine and guanine जो होते हैं वो thymine और cytosine के साथ base pair बनाते हैं, और A और T के बीच में 2 bond बनते हैं, hydrogen के और G और C के बीच में 3 bond बनते हैं, जैसे ही हम एक-एक step उपर जाते हैं, इसेंट पर trend turns करता है 36 degree, ऐसे ही फिर 10 जब steps उपर चला जाते हैं, तो यहनि की 360 degree गुम जाता है पूरा, इसलिए उस 10 को बोलते हैं pitch, तो pitch कितनी होती है DNA की 34 anga strong, उसको अगर 10 से divide करते हैं, यहनि की 3.4 anga strong, तो यह हमारा rise per base pair हुआ, कि per base pair जाने पर कितनी हमें length उपर जाना पड़ा, तो pitch generally एक, उसकी length के form में आप कह सकते हैं, तो यह जो features हैं, यह हैं BDNA के, ऐसे ही काफिसारे और BDNA अब तक हो चुके हैं, describe, तो उनके बारे में हमें नहीं पढ़ना है, अब कुछ नहीं राएगा इस chapter में, भी chapter आप खतम समझेए, यह living state और यह सब तो ऐसे ही है, every chemical reaction is catalyzed reaction, there is no uncatalyzed metabolic conversion in living system, even CO2 dissolving in water is a physical process, a catalyzed reaction, सब कुछ catalyzed चल रहा है हमारी, एक यह example आप याद कर लीजिए, anabolic और catabolic का, anabolic मतलब पुछ बनना और catabolic मतलब तूटना आप सब जानते होंगे, acetic acid becomes cholesterol, example of anabolic pathway, and glucose become lactic acid in our skeletal muscle, it is example of catabolic pathway और catabolism, बाकी सब आप चाहें तो यह पढ़ सकते हैं, बाकी इसमें से कुई question पूछने वाला है न, यह living state में, living state क्या होती है, it is a non-equilibrium steady state to be able to perform work, क्योंकि हम सब जानते हैं कि equilibrium पे कर कोई system होता है, वो perform work नहीं कर सकता, तो जो living process है, is a constant effort to prevent falling into equilibrium, equilibrium में पहुच गए, मतलब खेल खतम, without metabolism, there cannot be a living state, अब यह enzymes क्या चीज़ होते हैं, enzymes भी proteins ही है, there are some nucleic acids also that behave like enzymes, जैसे कि ribozyme, बाकी mostly जो होते हैं, almost all enzymes, they are proteins, तो जो backbone होती है protein chain की, it falls upon itself, criss-cross itself and hence, many crevices or pockets are made, one such pocket is the active site, active site क्यों होती है, enzyme की वो crevice या pocket है, जिसमें की substrate आकर fit करेगा, आप जानते होंगे, enzyme catalyze करते है, reactions को, substrate आता है, enzyme कुछ करता है उसमें, और वो product बन जाता है, वो substrate को यहां पर attach करता है, active site पर अपनी, फिर उसमें कुछ modifications करता है, then उसके बाद में product मिल जाता है, inorganic catalysts जो होते हैं, they work efficiently at high temperatures and high pressure, जबकि जो enzyme होता है, they get damaged at high temperature, because बाकि जो enzymes होते हैं, जो extremely high temperatures में organisms रहे रहे हैं, जो उनसे isolate किये गए हैं, जैसे कि, जो hot wind, sulfur springs में organisms रहते हैं, जो उनसे isolate किये जाते हैं enzymes, they can retain their catalogue power even at high temperature, up to 80 to 90 degree Celsius, बाकि thermal stability is an important quality of such enzymes, isolated from thermophilic organisms, उसके बाद यह general thumb rule दिया गया है, that the general rule of thumb is that rate doubles or decreases by half, जब भी हम 10 degree rise करते हैं, या 10 degree कम हो, या 10 degree rise, for every 10 degree Celsius change in either direction, the rate of reaction doubles or decreases by half, और या आप example देख सकते हैं, इसका कि absence of enzyme कितनी खतरनाक हो सकती है, enzyme क्या करता है, in the absence of enzyme, the reaction is very slow, जो आप देख सकते हैं, carbon dioxide plus water, जो कि आपके respiration में काम आती है, आपने पढ़ाओगे breathing chapter में, with about 200 molecules of H2CO3 being formed in an hour, however, by using the enzyme present within the cytoplasm called carbonic anhydrase, the reaction speeds dramatically with up to 6000 molecules being formed every second, कहां 200 molecules एक गंटे में बन रहे थे, अब कहां 6 लाख molecules per second, तो the enzyme has accelerated the reaction about 10 million times increase कर दिया reaction कर रेट, ये काम करता है enzyme, इसलिए enzymes जरूरी हैं, इसलिए सारी जो reactions हो रही हैं हमारी body में, they are all enzyme catalyzed, कोई भी ऐसी reaction नहीं है, जो कि enzyme catalyzed ना हो, enzyme का action या working के बारे में आप सब पढ़ चुके होंगे, कि substrate जो होता है, वो आप पहले भी काफी पढ़ कर आ चुके होंगे, इसमें ये transient होता है, और कुछ changes करता है, फिर ये substrate में और bond breaking, making के बाद complete जब हो जाता है, तो product release हो जाता है from the active side, enzyme क्या काम कर सकता है, देख सकते हैं अब इस figure में भी, कि substrate पहले transition state में तो जाएगा, ये transient phenomena होता ही है, ये जो enzyme substrate complex है, तो activation energy without enzyme, इतनी activation energy चाहिए होती है, product बनाने के लिए, लेकिन अगर हमने enzyme use कर दिया, तो देखिए कितनी सी energy में काम हो गया, इतनी सी energy दी, transient state एक दम आ गई और product बनके काम खतम, तो enzyme की तरह ही काम करना है हमें भी, हमें भी enzyme लगा कर ही काम करने हैं अपने, ताकि हमारी reactions भी फटा-फट हों, हमारी speed पढ़ाई में बड़े, हम अच्छे से पढ़ पाएं, अच्छे से अपना focus लगा पाएं, concentrate कर पाएं, और neat को फोड के दिखा सकें, चाहे एक्जोथर्मिक reaction हो, spontaneous, यानि कि चाहे एंडोथर्मिक हो, requiring energy, the substrate has to go through a much higher energy state, और transition state, जो difference होता है, as or, transition state में उसको हम बोलते हैं, activation energy, बाकि nature of enzyme action, अभी मैंने आपको बताया कि कैसे, enzyme substrate complex बनेगा, फिर enzyme product complex बनेगा, and then enzyme plus product are free, अभी आपको बताया थी, कि जो enzymes होते हैं, काफी sensitive होते हैं, यह काफी narrow range of temperature और pH में काम करते हैं, activity इनकी decline हो जाती है, चाहे तो नीचे ले जाओ, इनकी range से, चाहे उपर ले जाओ, यह दोनों में ही denature हो जाते हैं, तो इसलिए they are very sensitive to temperature, pH and everything, यह देखिए आप temperature का graph देखिए, कि optimum range पर ही आपको enzyme की activity देख रही है, बाकि low और high पर pH में भी, temperature में भी दोनों में आप देख सकते हैं, कि enzyme activity कितनी कम है, बाकि यह velocity of reaction का एक graph है, यह आप देखिएगा, इसके बारे मैं भी आपको आगे बताता हूँ, कि कैसे देखिए, यहाँ पर substrate की concentration बढ़ रही है, तो enzyme की जो reaction की velocity है, वो भी increase कर रही है, लेकिन एक point पर आकर, यह Vmax जहां पर आगया, उसके बाद substrate बढ़ा रहे हैं, तब भी velocity नहीं बढ़ रही है, क्योंकि Vmax आ गई है, क्योंकि enzyme substrate से कम होने लग गए है, यानि कि substrate enzyme के बराबर हो चुका है, इस से ज़्यादा substrate अगर डाल भी दिया, तो enzyme reaction पे, velocity पे फरक नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक enzyme, एक substrate को ही product बना सकता है एक time पर, तो Vmax तक ही काम करता है, substrate का बढ़ाना भी, यहाँ पर उसी को explain किया गया है, कि कैसे एकदम से जब starting में हम increase करते हैं, substrate की concentration बढ़ाते हैं, तो velocity of reaction rises at first, and then जब maximum velocity achieve हो जाएगी, तो उसके बाद concentration नहीं increase होगी, बाकि जब Vmax by 2 आती है, तो उस concentration को, उस substrate concentration को, हम Michaelis constant से denote करते हैं, बाकि इनिबिशन के बारे में आप पढ़ लिजएगा, कि जब chemical की, किसी chemical की वज़े से, enzyme की activity shut off हो जाए, उसको हम inhibition बोलते हैं, और उस chemical को हम inhibitor बोलते हैं, inhibition का example हमें competitive inhibitor का दिया गया है, जैसे कि succinic dehydrogenase melonate का जो होता है, inhibition, which closely resembles the substrate succinate in structure, जो mellonate होता है, वो succinic dehydrogenase जैसा दिखता है structure में, इसलिए ये competitive inhibitor हैं, एक दूसरे के competitive inhibitor की definitions ही ही होती है, which closely resembles the substrate in its molecular structure, and inhibits the activity of enzyme, तो such competitive inhibitors are often used in the control of bacterial pathogens, बाकि classification enzymes का six classes हैं, जिसकी 4 to 13 subclasses हैं, और उसके 4 digit number के according name किया जाता है, उने, ये oxid or reductase जो होते हैं, ये एक का oxidation कर देते हैं, एक का reduction कर देते हैं, transfer is क्या करेगा, एक group को इधर से उधर transfer कर देगा, hydrolase क्या करेगा, water जोड के तोड़ेगा, समझ रहे हैं आप, water जोड के तोड़ेगा, और lyase क्या करेगा, यह ऐसे ही तोड़ देगा आप देख सकते हैं lies C के उपर X, C के उपर Y लगा था इसी double bond C आया और XY अलग तूट गया लेकिन जो hydrolase आप सबने पढ़ा है peptide bond अभी आपको बता है तब water के निकलने से बनता है तो जब यह bond तूटता है तो water add होके तूटता है उसके बाद इसमें बनते हैं इसके अलग-अलग products उसके बाद अगर हम बात करें और की isomerase की isomerase क्या करेगा includes all enzyme catalyzing interconversion of optical geometrical or positional isomer बनाए देगा ligase क्या करेगा यह join करता है दो groups को उसमें help करता है co-factor important topic co-factor क्या है there are non-protein constituents called co-factor which are bound to the enzyme to make enzyme catalytically active catalytically active enzyme का होना बहुत जरूरी है the protein portion of enzyme is called the apo enzyme and apo enzyme plus these co-enzymes or you can say co-factor is combinedly called holo enzyme तो जो co-factor हैं तीन तरह के आपको दिखाता हूँ prosthetic groups organic compounds हैं जो की tightly bound होते हैं apo enzyme से इनका example peroxidase and catalase जो की catalyze करता है breakdown of hydrogen peroxide to water and oxygen और जिसमें prosthetic group होता है होता है heme and it is a part of the active site of enzyme फिर co-enzyme की बात करें यह भी organic compound है but their association with apo enzyme is only transient इनकी association weak होती है वो tightly bound होती है prosthetic group and co-enzymes usually occur during the course of catalysis तो जो essential chemical components होते हैं of many co-enzymes they are vitamins example co-enzyme, nicotinamide, adenine, dinucleotide, NAD and NADP contain the vitamin niacin इसके आप example से याद कर लीजेगा and a number of enzymes require metal ions for their activity which form coordination bond with side chains add the active site and at the same time they form one or more coordination bond with substrate also जैसे की zinc है is a co-factor for the proteolytic enzyme carboxypeptidase यह आपको mineral nutrition chapter में भी मैंने बात बता ही है mineral nutrition की वीडियो में फिर कहूँगा link description में आपको दिया हुआ है देख लीजेगा अगर आपको वो चैप्टर मुश्किल लग रहा था अब तक I am really sure आपको उस वीडियो को देखने के बाद बिलकुल भी नहीं लगेगा आप उसके questions भी easily निकाल पाएंगे तो इसके हम बात करें the catalytic activity is lost when the co-factor is removed अगर हम co-factor remove कर दें enzyme में से तो उसकी catalytic activity भी lose हो जाती है which testifies that they play a crucial role in the catalytic activity of the enzyme finally chapter complete हुआ जाद बड़ी वीडियो नहीं हुई है सही है वीडियो बाकि आपको मैं नीचे description में mineral nutrition chapter का link तो मैं देही दिया है साथ में इस chapter के biomolecules chapter के जो NCIT exemplar questions है उनका link भी आपको नीचे description में मिल जाएगा आप महाँ जाकर उसको attempt कर नहीं कोशिश कीजिए और देखे आप कितने marks score कर पा रहे है comment कीजिएगा बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी आप इस type your videos चाहते हैं क्या और like कर दीचे का कर आपको पसंद आई हो तो thank you very much guys for watching the video up to end and bye bye